Hello friends, Indian vlog and recipe में आप सभी का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है। और आज मैं आपके लिए केसर इलायची बनाना मिल्कशेक की recipe लेके आई हूँ, जो बच्चों को, बड़ों को, सभी को बहुत पसंद आएगा और इस सीज़न में तो और ज़्यादा पसंद आएगा। तो आप बनाइए और मुझे बताइएगा कैसा लगा ये मिल्कशेक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं मिल्कशेक की recipe, banana milkshake की recipe. तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो इसके लिए हमें दो बनाने की ज़रूरत है। सबसे पहले दो बनानाज ले लिए हैं और यहाँ पे 250 ग्राम मिल्क ले लिया है और ये मिल्क एकदम चिल्ड है। और यहाँ पे पाँच से छः टेबल स्पून मैंने चीनी ली है। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। और इधर देखिए ये चार इलायची का पाउडर लिया है। कुछ ड्राई फ्रूट्स हैं जो मैंने बारीक पीसेस में चॉप कर लिए हैं। आप अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट ले लीजिए। और यहाँ पे केसर के 10 से 12 तार मैंने आधे घंटे पहले दूध में भिगो के रख दिया था। अब ले लिया है मिक्सर का जार और इसमें हम बनाना के बारीक बारीक पीसेस करके डाल देंगे। तो ये मेरे बना, मेरे पास जो बनाने हैं केले हैं, ये ख़राब नहीं हैं, ये ज़्यादा पक गए हैं। तो आप जैसे चाहे वैसे ले सकते हैं। तो फिर मैं इनको अब बारीक बारीक पीसेस में चॉप कर लेती हूँ और मिक्सर के जार में डाल देती हूँ कुछ इस तरीके से। तो आप इस बनाना को <laughs> ख़राब मत समझिएगा, अच्छा है, ये ज़्यादा पक गया था। तो ये दूसरा भी मैं इसी तरीके से डाल दूँगी। और फिर दोनों बनाने डालने के बाद मैं यहाँ पे मिल्क ऐड कर दूँगी। ये पूरा मिल्क ऐड कर दूँगी। ये फुल क्रीम मिल्क लिया है मैंने, आप चाहे जैसा ले सकते हैं। इसके बाद हम इसमें ऐड करते हैं ये केसर। तो इस केसर से इसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा और हल्का सा येलोइश रंग आएगा। और इसमें मैंने इलायची पाउडर डाल दिया, चीनी डाल दिया। चीनी आप ज़्यादा या कम कर सकते हैं। और अब हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो देखिए इस मिक्सर जार में मैंने ग्राइंड कर लिया है और हमारा banana milk shake, बनाना केसर इलायची मिल्क शेक रेडी है। और यहाँ पे मैंने कप्स ले लिए हैं और इसमें अब सर्व कर देंगे हम। तो ये बहुत ही टेस्टी लगेगा, आप ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कैसा लगा आपको। तो इन दोनों कप में ले लिया है मैंने और अब हम कर देते हैं गार्निशिंग। तो आप अपने मन चाहे ड्राई फ्रूट से गार्निशिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने काजू, बादाम और चिरौंजी लिया हुआ है।
तो दोनों कप में इसी तरीके से गार्निशिंग कर देती हूँ मैं। और हम इसमें डाल देते हैं केसर के कुछ तार, जिससे हमारा बहुत ही सुंदर मिल्क शेक दिखेगा। और कोई चीज़ अच्छी दिखे ना तो बच्चे और भी उसे पीना चाहते हैं या खाना चाहते हैं। देखिए मिक्सर जार में अभी और थोड़ा आधा कप और बचा हुआ है, ये देखिए। तो इसको भी हम इसी तरह से ले लेंगे। तो लीजिए हमारा मिल्क शेक रेडी है, Banana milkshake. तो कैसी लगी recipe ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट recipe के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.